फ्रेंड्स, आप लोगों को बता दूं कि startup india के रजिस्ट्रेशन के लिए जो है India के कोने कोने से लोग जो है हमारे सर्विस का यूज़ कर रहे हैं। तो अगर आपने भी अपने कंपनी का या startup का अगर startup india के अंदर रजिस्ट्रेशन नहीं किया तो फ्रेंड्स आज ही जो है आप हमारे सर्विस का यूज़ करें। स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कॉल करके जो है आप हमारे सारी सर्विस का यूज़ कर सकते हैं। और आप अपने कंपनी का थ्री कंसेक्यूटिव ईयर का tax exemption चाहते हैं तो फ्रेंड्स इसके लिए जो है आपको अपने startup को startup india के अंदर रजिस्ट्रेशन करना अनिवार्य है। फ्रेंड्स इसके अलावा एक कमेंट जो है मेरे हर एक वीडियो पे आ रहे हैं, मैं आपको बता दूं कि लोग पूछ रहे हैं कि सर startup india में हमारे startup का रजिस्ट्रेशन हो चुका है और डीपीआईआईटी नंबर भी मिल चुका है, तो कैसे हम लोग tax exemption लेंगे। फ्रेंड्स tax exemption का अलग ही प्रोसेस है, इसके लिए जो है आपको डिपार्टमेंट से जो है क्लियरेंस लेना पड़ता है अंडर section 80 IAC के थ्रू। ये सारे जो काम है हम लोग करवा के देते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपने अभी तक अपने कंपनी का startup india में रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया है या आप tax exemption नहीं लिए हैं तो फ्रेंड्स इसके लिए आप लोग हमसे संपर्क कर सकते हैं।